आपको पता दे कि जजपूर जिले के सन्नावासियों ने पहली बार सोहाद्र दिखाते हुए शांतिपूर्ण ढंक से अपनी रेलिय और शोबा यात्रा निकाली कभी सन्नावासियों को कट्डरपंधी की रूप में देखा जाता था परंदू एतिहास का पहला मोगा कहा जा सकता है कि जब सन्ना के हिंदूओं ने गड़ेश मिशर जनका और मुसल्मानों ने मोहरम की रेली एक साथ एक ही रोड से निकाली और पुरे देश को सुहाद्र और जीवन जीने का संदेश दिया आपको बताते कि सन्ना के हिंदूओं ने गड़ेश मिशर जनका यात्रा बड़ी दूमदाम से निकाली और मुसल्मानों ने भी मोहरम की रेली सोहार्द पोर ढंक से निकाली इस कारिकरम में सन्ना के सभी हिंदू मुसल्मान शामिल थे हिंदू मुसल्म दोनों एक साथ जुलूष निकालें क्या क्या ऐसा इतिहास के पहली बार हुआ है शन्ना में क्या लगता है आज बड़ा असान्दार जुलूष है यहां सन्ना में हिंदू मुसलिक्स जुलूष से हम पूरे हिंदूस्तान को यह मैसेज देना चाहते हैं यह हम एक हैं आज भी एक है वह रहें करते हैं लख लगत करने वाले जिये चैस लग लग कैसा राहें सरनक के नगरवासियों का कहना है कि ये इतिहास का पहला मोका है जब हिंदु मुसल्मान एक ही साथ एक सड़क पर शांती पूर्ण ढंक से अपनी अपनी रेली निकाल रहे हैं और इस रेली को देखकर सभी मैला पूरुषों को बहुत खुशी हुई है और आगे भी इसी तरह का कारिक्रम हमारे द्वारा किया जाता रहेगा पहली मौका में ऐसा हुआ है कैसा लग रहा है क्या लगता है आगे भी इसी भाईचारा बनी रहने चाहते हैं और क्या संदेश देना चाहते हैं पूरेफारा क्या संदेश देना चाहते हैं किसी प्रकार का कोई जगड़ा उगड़ा पनी हुआ है कभी आपका जूलिस आगे कभी उनका जूलिस आगे ऐसा चल बनाए कर दोसे कमा थे से घारा जाट रहा ऑंडे का जगड़ा पनी हुआ है या मिलकर बात पैसा ऐनु का साभी API? किसा अधष? किसी पिष्र बात है इसा नहीं लगड़ा रहा है हमार थे वारर कृल को यादा आध कर आपको बता दें कि ऐसा प्रदर्शन जश्पूर जिला में पहली बार हुआ जब सभी हिंदू मुसल्मान एक साथ दिखे एक दूसरे से गले लग कर पुरे देश को इसंदेश दिया कि इस तरह आपसी भाई चारा बना रहता है और आने वाले समय में ऐसे ही सोहार्द पून धंक से शोमायात्र निकाली जाएगी जश्पूर से राकेश गुपता की रिपोर्ट